स्वागत है दोस्तों आपका हमारे इस YouTube चैनल पे। दोस्तों यहाँ झारखंड लोक सेवा आयोग यानी कि JPSC की तरफ से एक बहुत बड़ी न्यूज़ आ रही है और छात्रों का आखिरकार बेसब्री का जो इंतजार था वो आज खत्म होने जा रही है। और यहाँ पे जो बहुत सारे छात्र परेशान थे कि सर एडमिट कार्ड आप कब आएगा, एग्ज़ाम डेट टाइम क्या होगा कि या फिर डेट फिर सर चेंज हो जाएगा, ये सारे कुछ का डिटेल आज हम इस वीडियो में लेकर के आए हैं। आज ही एक अभी तुरंत एक Notice जारी कर दिया गया है JPSC की तरफ से। सभी छात्रों को यहाँ पे देखना जरूरी होगा क्योंकि जो भी JPSC के छात्र जो फॉर्म फिलअप किए होंगे सेवेंथ JPSC से टेंथ JPSC का, वो यहाँ पे देख लें ताकि उन्हें कोई दिक्कत ना हो समझने में और उनका एग्ज़ाम जो है वो छूटे ना। तो यहाँ पे देख लें कि प्रेस विज्ञप्ति में क्या जारी किया गया है। यहाँ पे देखिए, झारखंड संयुक्त असैनिक सेवा प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा 2021 विज्ञापन संख्या जीरो एक ऑब्लिक दो हज़ार इक्कीस के संबंध में आवश्यक सूचना। और यहाँ पे बताया गया है कि राज्य के विभिन्न जिला मुख्यालयों के विभिन्न परीक्षा केंद्रों पर दिनांक 19/9/2021 को यानी कि 19 सितंबर 2021 को प्रथम पाली पूर्वाह्न 10 बजे से 12 बजे तक और द्वितीय पाली 2 बजे से अपराह्न 4 बजे तक निम्न कार्यक्रम अनुसार निर्धारित है। तो जैसा कि हम हमने बताया था कि JPSC में दो Paper होंगे, Paper वन और Paper टू, दोनों Paper आप लोग को देना है। तो यहाँ पे जो अब एग्ज़ाम डेट था, बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूज़न था कि क्या ये फिर से डेट एक्सटेंड होगा, तो नहीं, अब ये डेट यही फिक्स हो गया है, 19 सितंबर 2021 को आपका एग्ज़ाम होगा तो होगा। और प्रथम पाली में जो सामान्य अध्ययन Paper वन है, प्रथम पत्र, इसका जो टाइमिंग है वो पहला प्रथम पाली में Paper वन होगा जिसका टाइमिंग है आपका 10 से 12, और द्वितीय पाली में Paper टू होगा जिसका टाइम है 2 बजे से 4 बजे तक। ठीक है, तो ये दोनों आप लोग देख लीजिए, टाइम टेबल भी देख लीजिए, यानी कि 2 घंटा और 2 घंटा इसमें, यानी कि 4 घंटे का आप लोग का एग्जाम होगा। और एडमिट कार्ड आप लोग कब से डाउनलोड कर सकते हैं, तो यहाँ पे देख लें कि औपबंधिक रूप से स्वीकृत अभ्यर्थियों के लिए अनुदेश, ठीक, और प्रवेश पत्र एवं उपस्थिति पत्रक से संबंधित महत्वपूर्ण सूचनाएं एवं अस्वीकृत अभ्यर्थियों की सूची भी आपको 4 सितंबर से दोपहर के 12 बजे से उपलब्ध रहेगा सारा डिटेल। ठीक है, यानी कि आप अगर एडमिट कार्ड जारी करना चाहते हैं, एडमिट कार्ड डाउनलोड करना चाहते हैं, तो एडमिट कार्ड जो है आपका वो 4 सितंबर को दोपहर 12 बजे के बाद से उपलब्ध होगा। और अनुदेश भी यहाँ उपलब्ध रहेगा और आपका सेल्फ डिक्लेरेशन कोविड को लेकर भी उपलब्ध हो जाएगा एडमिट कार्ड के साथ ही। सभी को आपको प्रिंट करना, और जिनका जिनको इस JPSC का जो फॉर्म फिलअप किए होंगे, जिस कैंडिडेट का एडमिट कार्ड नहीं डाउनलोड हो रहा होगा, वो एक बार आप लोग अस्वीकृत अभ्यर्थियों की लिस्ट भी देख सकते हैं, वो कि कहीं उसमें आपका ये नाम तो नहीं है उसमें, तो इस वजह से आपका एडमिट कार्ड कहीं डाउनलोड तो नहीं हो रहा है। ठीक है, क्योंकि बहुत सारे छात्र जो फॉर्म फिलअप किए थे उन्हें उनका रजिस्ट्रेशन जो था वो कैंसिल कर दिया गया है विभिन्न कारणों की वजह से, ठीक है। तो उसमें भी बहुत सारे लिस्ट हैं, तो उनको अस्वीकृत अभ्यर्थियों में शामिल कर दिया गया है, जिनका फॉर्म एक्सेप्ट कर दिया गया है उनका प्रवेश पत्र जारी कर दिया जाएगा, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ का सभी का जो चीज़ है वो आपको चार नौ दो हज़ार इक्कीस को दोपहर बारह बजे के बाद से उपलब्ध हो जाएगा। वहीं पे अब नीचे देख लेते हैं। नीचे देखिए यहाँ पे बोला परीक्षार्थियों के लिए प्रवेश पत्र, एडमिट कार्ड और उपस्थिति पत्रक यानी कि अटेंडेंस सीट एवं परीक्षा से संबंधित महत्वपूर्ण अनुदेश निम्नवत हैं। आपको एडमिट कार्ड नेट से ही डाउनलोड करना पड़ेगा, घर में आपको भेजा नहीं जाएगा, ठीक है। और एडमिट कार्ड आपका जैसे कि मैंने बता दिया है, और उपस्थिति पत्रक, अटेंडेंस सीट, ये सब आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा और अनुदेश भी एक बार पढ़ लीजिएगा। और ये चार सितंबर 2021 से दोपहर बारह बजे के बाद से उपलब्ध रहेगा। इसमें आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और जन्म तिथि यानी कि डेट ऑफ बर्थ डाल करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। और किसी तरह का अगर दिक्कत है तो आप इस हेल्पलाइन नंबर पे बात करके, ठीक है, दिनांक अट्ठारह नौ तक कार्य दिवस में इतना मतलब अट्ठारह नौ तक अट्ठारह सितंबर तक आप बात करके अपना यहाँ पे प्रॉब्लम सॉर्ट आउट कर सकते हैं तीसरा नंबर में। चौथा नंबर देख लीजिए, यही मैं बता रहा था कि वेबसाइट में एडमिट कार्ड तो अपना डाउनलोड कर लीजिएगा, अटेंडेंस सीट भी डाउनलोड कर लीजिएगा और कोविड नाइन्टीन का सेल्फ डिक्लेरेशन सो घोषणा पत्र भी डाउनलोड करके एवं आवेदन के समय दिए गए जो फोटो, याद रखिएगा ये चीज़ चौथा नंबर इंपॉर्टेंट है, बहुत लोग छोड़ के चले आते हैं, बाद में परेशान होते हैं। आवेदन के समय दिए गए फोटो की दो स्वहस्ताक्षरित रंगीन कलर फोटो तथा एक वैध फोटो युक्त पहचान पत्र अपने परीक्षा केंद्र पर अवश्य साथ लाएं, अन्यथा परीक्षा में सम्मिलित नहीं होने दिया जाएगा। ध्यान रखिए, जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म में फोटो लगाया है उसी का दो कलर फोटो, स्वहस्ताक्षरित रंगीन कलर फोटो, ठीक है, और एक वैध फोटो युक्त पहचान पत्र जरूर लाइएगा। और ये सब जो है एडमिट कार्ड, अटेंडेंस सीट और कोविड नाइन्टीन डिक्लेरेशन, ये सब तो जरूर प्रिंट करवा लीजिएगा। तो चौथा बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सारा डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना है आपको एग्जाम देने। और परीक्षार्थी अपने ओ एम आर सीट में आवश्यक जानकारियाँ प्रविष्ट कर लेंगे, ठीक है, ये तो ठीक है। अगर गलत इसमें भरते हैं तो आपको यहाँ पे रद्द कर दिया जाएगा ओ एम आर सीट। एक चीज़ और देखें, यहाँ पे छठा नंबर जो है इम्पोर्टेंट है कि ओ एम आर सीट में उत्तर एवं attendance verification roll cum absent record के गोले में वांछित सूचना अंकित करने हेतु यहाँ पे देखिए ब्लू बॉल पॉइंट पेन का ही प्रयोग किया जाएगा। अतः परीक्षार्थियों को निर्देशित किया जाता है कि वे अपने साथ परीक्षा कक्ष हॉल में ब्लू बॉल पॉइंट पेन अवश्य लाएं। यानी कि बहुत लोग ब्लैक बॉल पॉइंट पेन बोलते हैं, लेते आते हैं, लेकिन यहाँ पे साफ कर दिया गया है कि यहाँ पे आपको ब्लैक नहीं लाना है बल्कि ब्लू लाना है। ब्लू बॉल पॉइंट पेन अभी खरीद लें, खरीद के रख लें, नहीं तो आप लोग का ध्यान उतर जाएगा।
और ध्यान हट गया, ब्लैक ले जाएंगे तो फिर दिक्कत हो जाएगा। तो ये सब छोटी छोटी बातों पे आप लोग ध्यान नहीं देते हैं, जनरली बहुत लोग ध्यान नहीं देता है। तो यहाँ पे देख लें, यहाँ पे ब्लू ऑब्लिक ब्लैक बहुत सारे एग्जाम में लिखा रहता है, लेकिन यहाँ पे कर दिया गया है कि ब्लू बॉल पॉइंट पेन ही का ही प्रयोग होगा। यहाँ पे देखिए का ही प्रयोग होगा, यानी हर हाल में बोल रहा है कि ब्लू बॉल पॉइंट पेन ही लेना है, लाना है एग्जाम हॉल में, ठीक है। और आ, सातवां तो ठीक है, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट, ब्लूटूथ वगैरह नहीं लाना है। और पंद्रह मिनट विलंब तक आने वाले परीक्षार्थियों को प्रवेश पत्र प्रवेश करने नहीं दिया जाएगा। इसलिए आप कोशिश कीजिए कि एग्जाम से आधा घंटा पहले ही एग्जाम सेंटर पे हर हाल में पहुंच जाएं। और वहीं दिव्यांग कोटे के जो परीक्षार्थी हैं उनके लिए कुछ निर्देश दिए गए हैं, वो आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे इंग्लिश में भी है, हिंदी में भी है, ठीक है। हाँ, और फिर उसके बाद नीचे देख लीजिए, आपको ये सेल्फ डिक्लेरेशन चाहिए, ठीक है। तो कोविड के लिए यहाँ पे है सेल्फ डिक्लेरेशन, ये सब सब आपको प्रिंट आउट करवा के ले जाना है, एग्जाम हॉल में फिलअप करना है अच्छे से, ठीक है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ थी, और चूँकि इसमें कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ थी, यही वजह है कि मैं इस पे वीडियो बना बनाना पड़ा मुझे, ताकि आप लोग वीडियो से अच्छे से समझ जाएं कि आप लोग को क्या-क्या करना है। और वैसे इसका जो पीडीएफ है मैं ये अपने Telegram channel test series academy पे सेंड कर दे रहा हूँ, वहाँ से आप लोग इसका पीडीएफ डाउनलोड करके आप लोग पूरा ये notice देख सकते हैं। तो अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो कृपया करके आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि JPSC के लिए जो है दस दिन का मैंने क्रैश टेस्ट सीरीज फटाफट शुरू किया है, जिसमें आप टेस्ट दे सकते हैं और अपना जो रिवीजन है कि कितना आपने अब तक पढ़ा है, कितना नंबर आ रहा है, वो आप इसमें कैलकुलेट कर सकते हैं हमारा टेलीग्राम चैनल और यूट्यूब चैनल के माध्यम से। तो ये दोनों आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और JPSC में एग्ज़ाम में अपना इसका लाभ उठाएं। इस वीडियो को देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।